नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ धर्मवीर तीजा, Meri Kheti Sachi Kheti में आपका स्वागत है। आज तारीख 2 अगस्त सुबह को जो राष्ट्रीय पूर्व अनुमान केंद्र की तरफ से ऑल इंडिया weather समरी और फोरकास्ट बुलेटिन जारी हुआ है 2 अगस्त से लेके 6 अगस्त तक के मौसम के हाल के बारे में। यहाँ टेबल देख रहे हो आप, उत्तर भारत के कुछ राज्यों में बारिश का दौर जारी है और कुछ स्थानों पर तो भारी बारिश हुई है। आने वाले दिनों में स्थिति बदलेगी। मध्य भारत में और पूर्वी राजस्थान में इनकी बात करें तो मानसून सक्रिय रहेगा। आने वाले सप्ताह में अच्छी बारिश का दौर जारी रहेगा। अब बात करते हैं उत्तराखंड की। उत्तराखंड और पश्चिमी यूपी में भारी बारिश की संभावना व्यक्त की गई है। अब दिल्ली, पंजाब, हरियाणा में भी बारिश होती रहेगी, कहीं कहीं पर कहीं मध्यम और कहीं पर हल्की। किसानों के लिए काफ़ी लाभकारी रहेगा। आइए पहले उत्तर भारत के राज्यों का मौसम का हाल डिटेल में देखते हैं और फिर हरियाणा पंजाब का जिलेवार मौसम का हाल डिटेल में देखेंगे। 2 अगस्त की बात करें तो पूर्वी राजस्थान में और पश्चिमी मध्य प्रदेश में, इन दो जगह पर भारी से भी भारी, बहुत ज़्यादा भारी बारिश की संभावना व्यक्त की गई है। और फिर उसके बाद पूर्वी मध्य प्रदेश आ गया, पश्चिमी उत्तर प्रदेश आ गया, उत्तराखंड आ गया, इन तीन जगहों पर भी काफ़ी ज़्यादा भारी बारिश की संभावना है। फिर उसके बाद हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, पश्चिमी राजस्थान में भी बहुत अच्छी बारिश की संभावना है, लेकिन पंजाब में बारिश कम रहेगी। जे एंड के में भी बारिश की कोई प्रिडिक्शन नहीं की गई है। 3 तारीख को भी सिनेरियो लगभग सेम ही है, लेकिन थोड़ा चेंजेस क्या आया है कि अभी पश्चिमी राजस्थान में बारिश की कोई प्रिडिक्शन नहीं दी गई है, पंजाब में भी कोई नहीं है। हरियाणा में अच्छी बारिश हो सकती है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में और ये पूर्वी मध्य प्रदेश में, लेकिन पश्चिमी मध्य प्रदेश और पूर्वी राजस्थान में इन दो जगह पर बहुत ज़्यादा बारिश होएगी, भारी से भी बारिश होएगी। लाल का मतलब यही होता है कि भाई टेक एक्शन, अलर्ट रहो, ध्यान रखो। अब 4 अगस्त की बात करते हैं। 4 अगस्त को सिनेरियो थोड़ा सा चेंज हो गया है। पूर्वी राजस्थान में तो भारी बारिश की संभावना है, लेकिन अब इधर मध्य प्रदेश की बात करें तो वेस्ट मध्य प्रदेश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, हरियाणा, उत्तराखंड और हिमाचल, इन जगहों पर अच्छी सी बारिश की संभावना है, लेकिन पंजाब में कम बारिश होएगी। 5 अगस्त को तो सिनेरियो काफ़ी चेंजेस हो गया है कि कहीं कहीं जगह पर आप देख लो कि भाई ये हिमाचल प्रदेश में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में ये बारिश हो सकती है, हरियाणा में बारिश हो सकती है, राजस्थान में हो सकती है, राजस्थान सारे में बारिश हो सकती है, वेस्ट मध्य प्रदेश में भी अच्छी बारिश हो सकती है, पंजाब में बारिश के चांसेस कम दिखाई दे रहे हैं। 6 अगस्त को सिनेरियो फिर चेंज हो गया है। उत्तराखंड में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में बारिश है, अच्छी बारिश है। पश्चिमी मध्य प्रदेश में और पूर्वी राजस्थान में फिर बारिश, मतलब कि ये ज़्यादा दौर जो है ना बारिशों का, ये राजस्थान और मध्य प्रदेश में काफ़ी जारी रहने वाला है। पश्चिमी राजस्थान में बारिश कम होएगी, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली में बारिश के कम चांसेस हैं। 6 अगस्त की बात कर रहे हैं, पंजाब में और हिमाचल में, जे एंड के में बारिश के चांसेस कम हैं। हरियाणा की वेदर वार्निंग की बात करूं तो जिलेवार की बात हम कर रहे हैं, ये 1 अगस्त से लेके 5 अगस्त तक का हमारे पास अवेलेबल है। तो चंडीगढ़, पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, कैथल, करनाल, इन सात डिस्ट्रिक्ट में ज़्यादा बारिश की संभावना व्यक्त नहीं की गई है। हरे का मतलब है अभी तक हमारे पास कोई यहाँ पर कोई वार्निंग नहीं है, सिवाय यमुनानगर में चार तारीख को कहीं कहीं किसी जगह पर अच्छी बारिश हो सकती है। आगे बढ़ते हुए मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि महेंद्रगढ़, रेवाड़ी ये दो डिस्ट्रिक्ट और ये मेवात और पलवल ये दो डिस्ट्रिक्ट, इन पाँच दिनों में एक तारीख से लेके पाँच तारीख तक ठीक ठाक मीडियम बारिश की किसी किसी जगह पर प्रेडिक्शन दी गई है। फिर हम बात करते हैं गुरुग्राम की और झज्जर की। इन दो पाँच दिनों में इन दो डिस्ट्रिक्ट में भी ज़्यादा बारिश की संभावना नहीं है, सिवाय दो तारीख को गुरुग्राम में कुछ कहीं पर किसी किसी जगह पर हल्की बारिश हो सकती है। फरीदाबाद में भी यही हाल रहेगा, दो तारीख को कुछ बारिश हो सकती है, लेकिन रोहतक, सोनीपत और पानीपत में इन दो पाँच दिनों में कोई प्रेडिक्शन नहीं बताई गई है। फिर बात कर रहा हूँ वेस्ट साउथ वेस्ट हरियाणा की, जिसमें डिस्ट्रिक्ट आते हैं सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, जींद, भिवानी, चरखी दादरी। पाँच तारीख तक कोई ज़्यादा वार्निंग नहीं है बारिश की। दोस्तों, अब ये पंजाब का मौसम का हाल जो है जिलेवार ये भारत सरकार के मौसम केंद्र चंडीगढ़ के द्वारा ये दिया गया है। वेदर वार्निंग पंजाब ये है। तो इसमें माझा क्षेत्र के जो चार डिस्ट्रिक्ट हैं, पठानकोट, गुरदासपुर, अमृतसर और तरनतारन, पाँच तारीख तक कोई ज़्यादा बारिश की संभावना नहीं व्यक्त की गई है। फिर फिर आता है दोआबा क्षेत्र, होशियारपुर, नवाशहर, कपूरथला, जलंधर, यहाँ पर भी सेम सिचुएशन है, कोई ज़्यादा बारिश की संभावना नहीं है। यहाँ तो आगे भी वेस्ट मालवा क्षेत्र में भी जो डिस्ट्रिक्ट आते हैं, फिरोजपुर, फाजिलका, फरीदकोट, मुक्तसर, मोगा, बठिंडा, तो जो हमने स्प्रे करने हैं या खाद डालनी है अपने ट्यूबवेल तो अब चलाने ही पड़ेंगे, यहाँ पर भी कोई बारिश की ज़्यादा संभावना व्यक्त नहीं की गई है। फिर बात आती है लुधियाना, बरनाला, मानसा, संगरूर, फतेहगढ़ साहब, रूपनगर, पटियाला, एस एस नगर, तो इन जगहों पर भी ये जो ईस्ट मालवा क्षेत्र है यहाँ पर भी ज़्यादा बारिश की संभावना नहीं व्यक्त की गई। कुल मिलाकर पंजाब में बारिश की संभावना कम है इन दिनों में। तो दोस्तों, आपको अगर मेरा ये प्रयास सार्थक नज़र आता हो, मेरी ये बात आपको समझ में आती हो, मेरी ये वीडियो आपको पसंद आती हो, तो मेरी इस वीडियो को आप लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो। Thank you ji.